नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। तो आज हम जानेंगे आपके हाथ में बनने वाली इस खास रेखा के बारे में। कुछ लोग इसे नीचे से ऊपर की ओर एनालाइज करते हैं और कुछ लोग ऊपर से नीचे की ओर। कैसे भी हो तो दोस्तों ये जो रेखा है इसे कहा जाता है बुध की रेखा। एक ऐसी रेखा जो कि आपके जीवन के ऊपर बड़ा प्रभाव डालती है और आगे चलकर इस रेखा से आपको क्या फायदा होने वाला है और कब होगा, कैसे होगा, जानने के लिए वीडियो की आखिर तक बने रहिएगा। मिलेगी प्रॉपर जानकारी। शुरुआत करेंगे आपके एक लाइक के साथ, आपका ज्यादा समय नहीं लेते हैं, आइए शुरू करते हैं। शुरुआत करने से पहले जैसे कि आपको हर वीडियो में बताते हैं कि अगर आप लड़के हैं तो अपने राइट हैंड में, अगर लड़की है तो अपने लेफ्ट हैंड में इस जानकारी को देखिएगा। और इसी के साथ अगर आप चाहते हैं हमसे पर्सनली बात करके अपनी समस्या का समाधान, तो लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में हमारे इंस्टाग्राम और ट्विटर अकाउंट का, जाकर आप दोनों अकाउंट से फॉलो कीजिए। जो भी पूछना चाहते हैं पूछ सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम जानेंगे कि इस रेखा के छोटे या फिर बड़े होने से क्या प्रभाव पड़ता है या फिर क्या फर्क पड़ता है। तो उसके लिए आपको ऐड कर लेनी है अपनी हृदय रेखा, जिसे हार्ट लाइन भी कहा जाता है। अब अगर ये रेखा आपकी हृदय रेखा से पहले रुक जाए तो दोस्तों ये एक ऐसी रेखा है जिससे कि ना तो आपको कोई बड़ा नुकसान होगा ना ही कोई बड़ा फायदा होगा। एक छोटी रेखा जो कि ज़्यादा प्रभाव नहीं डालती है। पर अगर ये रेखा इसे क्रॉस करके आगे निकल जाए और मस्तिष्क रेखा तक भी अगर पहुंच जाती है, मतलब कि थोड़ा सा आगे बढ़ जाए, तो दोस्तों यहाँ पर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है। मतलब कि जो आपको अब लंबी रेखा के बारे में बताएंगे तो वही सेम प्रभाव पड़ता है। बस यहाँ पर दोस्तों मेन पॉइंट ये है कि ये आपकी हृदय रेखा को क्रॉस करनी चाहिए और आगे निकलनी चाहिए। अगर ये वाली पॉसिबिलिटी बन जाए तो दोस्तों आपको फायदा आगे चलकर मिलने वाला है। और वो फायदा क्या है वो तो आपको पूरी वीडियो में बताने ही वाले हैं दोस्तों। तो यहाँ पर एक बात का ध्यान और रखना है कि अगर ये रेखा कंप्लीट है, जैसे कि आप इस हाथ में देख सकते हैं बिल्कुल ही नीचे की ओर चली गई, तो दोस्तों अब यहाँ पर आपको बताएंगे कि इसका फायदा क्या होने वाला है आपके जीवन में। अब देखिए दोस्तों, अगर ये रेखा इस प्रकार से बनी हुई है तो आपकी लाइफ में आपको जो फ़ायदा मिलेगा वो आपको manchahi icha में मिलेगा। अब देखिए दोस्तों, बहुत सारे लोगों के मन में इच्छाएं रहती हैं, बहुत लंबे समय से दबा के चलते हैं कि हमें ये पूरा करना है, वो पूरा करना है। तो दोस्तों मौका किसी किसी को ही मिल पाता है। कुछ लोग तो मजबूरी में वो कार्य कर रहे हैं जो वो बिल्कुल भी नहीं करना चाहते हैं, पर यहाँ पर दोस्तों आपको मौका मिलता है मनचाहा कार्य करने का और आगे चलकर manchahi icha पूरी करने का, जो कि बहुत कम लोगों को मिलती है। अब आपके मन में सवाल होगा कि हमें कितनी उम्र में मौका मिलेगा। देखिए दोस्तों, ज़्यादा समय नहीं यहाँ पर लगाएंगे, आपको सीधा बताते हैं कि अगर आप बिजनेस करते हैं, मतलब कि खुद का कोई कार्य करते हैं, तो दोस्तों आपको 30 साल की उम्र से पहले ही मौका मिल सकता है। जी हाँ दोस्तों, ध्यान रखिएगा कि अगर आप बिजनेस की फील्ड में हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको चांस जल्दी मिलते हैं और ज़्यादा मिलते हैं अपनी manchahi icha puri करने की। अब दोस्तों 30 साल की उम्र से पहले आपको लाभ प्राप्त हो सकता है। पर अभी आपके मन में सवाल होगा, या फिर कुछ लोग जॉब करते हैं उनके मन में सवाल होगा, क्या हमें कभी फ़ायदा नहीं मिलेगा? आपको मौका मिलेगा दोस्तों, बस यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट ज़्यादा करना पड़ सकता है। मतलब कि यहाँ पर मान के चलिए कि 35 साल की उम्र के लगभग आपको मौका मिल पाएगा। हाँ, एक दो साल ऊपर नीचे हो सकता है, डिपेंड करता है कि आप कार्य क्या करते हैं, जॉब कौन सी करते हैं। पर दोस्तों जॉब वालों को ये रेखा थोड़ी सी समय के बाद फ़ायदा देती है, थोड़ा सा वेट आपको ज़्यादा करना पड़ जाता है। और इसके बाद अब आपके मन में एक और सवाल होगा कि हम ऐसी कौन सी इच्छा रखें जो कि पूरी हो जाए। अब देखिए, आपकी manchahi icha है, पर कई बार दोस्तों यहाँ पर जानने की ये भी हमें मतलब जिज्ञासा रहती है कि इच्छा कौन सी हमारी जल्दी पूरी हो पाएगी या फिर हमें कौन सी इच्छा रखनी चाहिए। तो आपको बताना चाहेंगे कि अगर आप धन के रिलेटेड इच्छा रखते हैं, मतलब कि dhan labh हो जाए, धन वर्षा हो जाए, जल्द ही पैसे का आगमन हो, तो वो इच्छा पूरी हो जाती है। और अगर आप करियर के रिलेटेड इच्छा रखते हैं कि यहाँ पर आगे चलकर प्रमोशन मिल जाए, तो दोस्तों आपको तरक्की पाने का भी मौका मिलता है। और इसके अलावा अगर आप किसी को पसंद करते हैं, मतलब कि किसी को चाहते हैं दिल से, तो दोस्तों आपके love marriage के चांसेस भी यहाँ पर बन सकते हैं। और love marriage की जो इच्छा रखते हैं तो उनके जीवन में प्रेम विवाह का योग बन सकता है। और ऊपर से दोस्तों घर वाले भी सपोर्ट करते हैं, और यही सबसे बड़ी बाधा होती है किसी भी love marriage में कि घर वालों का सपोर्ट समय पे नहीं मिल पाता है। तो दोस्तों ये रेखा जो है इस प्रकार से इच्छा पूरी कर देती है। पर यहाँ पर आपको सावधानी एक बरतनी पड़ेगी कि ये रेखा जो है अगर इस प्रकार से आपको बनती हुई नजर आती है, पर हो सकता है कि बीच में से ये कोई गैप नजर आ जाए, ये वाला गैप, या फिर लंबा गैप भी हो सकता है। कहने का भाव ये है कि अगर बीच में से ये टूटी हुई है या फिर कोई गैप है, तो दोस्तों ये रेखा आपके हाथ में होते हुए भी आपको फ़ायदा नहीं दे पाएगी। तो दोस्तों इस रेखा को आपको इस प्रकार से देखना है। और कई बार तो ये देखने को मिलता है दोस्तों कि किसी किसी के हाथ में कंप्लीट रेखा है, पर इस प्रकार से बीच में से कई बार बिखरी हुई होती है, मतलब कि काफ़ी छोटी-छोटी ब्रांचें इस प्रकार से निकली हुई हैं और बिखरी हुई रेखा ये बन जाती है। तो दोस्तों यहाँ पर देखने को मिलता है कि ऐसे लोगों के मन में कंफ्यूजन रहती है, कोई भी डिसीजन लेने से पहले घबरा जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये डर जाते हैं कि डिसीजन लें या फिर ना लें। और कई बार तो दोस्तों इनके आगे बहुत अच्छा खासा मौका होता है कि मतलब यहाँ पर इसके बाद तो इनकी लाइफ में manchahi icha puri करने का मौका मिलेगा, पर ये घबरा जाते हैं कि इतना बड़ा स्टेप लेना भी चाहिए या नहीं, रिस्क लेने से डरते हैं, जिसकी वजह से इनकी लाइफ में सफलता पाने में इनको और भी ज़्यादा समय लग जाता है, या फिर दोस्तों इनके साथ वाले आगे निकल जाते हैं और ये पीछे रह जाते हैं। तो आपको यही रिकमेंड करेंगे कि एक दो बार तो रिस्क ज़रूर लीजिए दोस्तों, रिस्क लेंगे तभी आगे चलकर आपको बड़ा फ़ायदा मिल पाएगा। और दोस्तों डिसीज़न आपको कभी तो खुद से लेना ही पड़ेगा, आप किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रह सकते हैं। और यहाँ पर अगर आप ध्यान देते हैं दोस्तों तो इनकी इस रेखा के योगदान से यहाँ पर money triangle का साइन बन रहा है। और दोस्तों ये money triangle का साइन कंप्लीट नहीं है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो भाग्य रेखा यहाँ पर शनि पर्वत तक जानी चाहिए, पर ऐसा नहीं है। यहाँ पर आप देखेंगे कि रेखा जो है बीच में से टूटी हुई है और इस प्रकार से बिखरी हुई है। और यहाँ पर दोस्तों मस्तिष्क रेखा का तो योगदान मिल गया, पर इसमें एक और रेखा इस प्रकार से प्रवेश कर रही है। तो दोस्तों money triangle का साइन कंप्लीट होना जरूरी होता है, जिसमें ना तो इसकी कोई रेखा टूट रही हो और ना ही इस प्रकार से रेखा प्रवेश कर रही हो। दोस्तों money triangle का साइन तो है, यहाँ पर दोस्तों आपको पैसे की बचत ज़्यादा करनी पड़ेगी, मतलब पैसा आता है पर टिकता नहीं है, जल्द ही खर्च हो जाता है, ये वाली पॉसिबिलिटी बन सकती है। तो आपको पैसे पे पकड़ बना के रखनी है, क्योंकि ठहराव नहीं है आपके जीवन में पैसे का। पर अगर मान के चलिए कि money triangle का साइन कंप्लीट होता तो दोस्तों आपके जीवन में आपको अच्छा खासा बड़ा dhan labh होता है। और यहाँ पर दोस्तों आगे चलकर जो है ये dhan labh कई गुना बढ़ता ही चला जाता है। यहाँ पर आपकी लाइफ में कभी भी धन की कमी नहीं होती है। तो दोस्तों ये थी कुछ खास जानकारियाँ जहाँ पर आपको बताया एक ऐसी खास रेखा के बारे में जो कि आपकी manchahi icha को पूरी कर सकती है और ऊपर से यहाँ पर दोस्तों आपके जीवन पे बड़ा प्रभाव डालती है। I hope कि आपके सभी डाउट्स यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे, बट अगर अभी भी मन में कोई डाउट या सवाल रह गया हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आगे आप इस टॉपिक के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी आप हमें सजेस्ट कर सकते हैं। पर एक जरूरी बात जो आपको हमेशा याद रखनी है कि Palmistry 100% एक्यूरेट नहीं होती है, मानने वाले मानते हैं, इसके अकॉर्डिंग ही आगे कदम बढ़ाते हैं। बट अगर आपको इसमें विश्वास नहीं है तो आप अपना विचार हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें नेक्स्ट वीडियो के अपडेट के लिए। और मैं आपसे मिलूंगा एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक मुझे इजाजत दीजिएगा। नमस्कार।